तोड़ी मात्रा में जो है वो स्पिरिट बरामद हुआ है कुछ शराब भी बरामद हुई है बाकी ये किसका प्रापटी है आगे हैं कहां से फॉरवर्ड बैक्वर्ड लिंकेज़ेस हैं उसकी जानकरी ले जा रही है बाकी इंवेस्टिकेशन की जा रही है नमस्कार आपदीख्रे न्यूस फॉर्डेशन और मैं हूँ सांथमुना आपके साथ साल 2016 से बिहार में शराब बंदी कानून लागो है और इसको सफल बनाने की कवायब में लगातार बिहार की सरकार और प्रसाशन जुटी हुई है चाहे वो बिहार के बॉडर्ड पर चेक प कि शुरुआत करना हो मुक्षमंत्र नितीश हुमार का ये सपना है कि विहार का जो प्रदेश है वो शराब मुक्त हो सके समाज सुरक्षित हो सके हर कोई खुशहार रह सके ऐसे में महिलाओं की सुरक्षा को देखकर भी एफैसला लिया गया था विहार में लेकिन इसके वि खरीद बिक्री के दोरां तो कभी शराब की भटियां पाई जाती है। रापर के साथ शराब बनाने के आन्य सामान बरामत किये गए है। पुलिस ने फाक्टरी में मौझूद दो लोगों को गिरफतार कर लिया है। गिरफतार आरोपियों से पूश्टाच की गई उन्होंने गोदाम की जानकारी दी। गोदाम में जब टीम पहुची तो दंग रह गई। राजदानी छेतर में ऐसा गोदाम पाया गया जहां हजारों लीटर स्प्रिट जमा की गई थी। टीम यह सूच कर हैरान रहो गई कि इतनी स्प्रिट यहां तक लाए गई तो आखिरकार कैसे लाए गई। पकड़े गई दोनों आरोपियों से पूश्टाच की जा रही है ताकि असली माफिया तक पहुचा जा सके। फिलाल पानी फैक्टरी को सील कर दिया गया है। क्या पाया गया तरह है। बिहार सरकार की नाग के तले बिहार की राज़ानी पटना में एक वाटर प्लांट के भीतर खाने अवैद शराब का नर्मान किया जा रहा था जहां भारी मात्रा में शराब का बनाने को लेकर स्प्रिट पाए गया है रापर्स पाए गये हैं यह सभी महंगे ब्रांड़ शराब के रापर्स हैं जिनकी छापेमारी के दौरान इनकी बरामदगी हुई है पुलिस इस पूरे मा आया भी गया था व्लाग इलिए सब्टेच में अतना ही नमस्का